जी नमस्कार।
नमस्कार जी सर जी।
सर क्या नाम है आपका?
Rajender singh जादौन, Bhatinda Punjab से।
सर sant rampal ji maharaj जी से कब जुड़े आप?
दस आठ दो हज़ार चौदह को जुड़े थे जी।
सर sant rampal ji maharaj जी से जुड़ने से पहले आपने क्या भक्ति साधनाएं की?
सर उन्नीस सौ सतानवे से जब से वैवाहिक जीवन प्रारंभ किया था तब से और 2014 तक हमारे घर में प्रेत बाधाएं थी और बालाजी की भक्ति किया करते थे, मेहंदीपुर बालाजी की। मेहंदीपुर बालाजी में ही बच्चों का मुंडन करवाया और प्रेत स्वयं घर में आके बोला करता था और वो प्रेत को बोलते बोलते उसका तांत्रिकों से निवारण करवाया पर हो नहीं पाया। और उसके बाद में राजस्थान नोखा के अंदर कोई मेहंदीपुर बालाजी का भगत था, तो उसने कुछ कार्रवाई करके दी थी भी आप घर ले जाओ और ये शांत हो जाएगा प्रेत। मेरे घर पे आने से पहले प्रेत ने कह दिया था कि जो तू करवा के लाया है ना, उसके करवाने से कोई तेरे को लाभ नहीं होगा। और मेरा हाथ पकड़ा, बाजू पकड़ा और मंदिर के अंदर लेकर जहाँ मंदिर बनाया हुआ था, और उस प्रेत ने अपनी छाती पे जो बालाजी का स्वरूप था मेहंदीपुर बालाजी का, तोड़ के फेंक दिया था। कहता जिसकी तू भक्ति कर रहा है ना, मैं इससे भी तकड़ा हूँ। उस दिन मेरे को ये पता लगा कि इस संसार के अंदर इन देवी देवताओं से कोई ऊपर शक्ति है, या तो शैतान है या कोई और है परमात्मा। तो
सर पहले क्या क्या भक्ति साधनाएं आपने की?
इससे पहले हमने हनुमानगढ़ संगरिया में मुसलमानों के जो अपने पीर खाने होते हैं वहाँ भी गए थे और वहाँ भी कोई लाभ नहीं हुआ। पैसे देते गए लेकिन लाभ नहीं हुआ। मोड़ मंडी पंजाब में यहाँ भी गए थे, वहाँ भी कोई लाभ नहीं हुआ। उत्तर प्रदेश सिकंदर राव में भी गए, वहाँ भी कोई लाभ नहीं हुआ।
सर जब आप पहले ही इतनी सारी भक्ति साधनाएं कर रहे थे तो फिर आप sant rampal ji maharaj जी की शरण में क्यों गए? क्या ऐसा कारण बना कि आपको sant rampal ji maharaj जी की शरण ग्रहण करनी पड़ी?
सर जी इससे पहले हमें sant rampal ji के नाम का भी नहीं पता था। sant rampal ji के शिष्य एक दिन कॉलोनी में आए और दरवाज़ा खटकाया। सुबह का आठ बजे का टाइम था। उनका नाम था विपन जी। तो उन्होंने ज्ञान गंगा बुक दी। उस समय झगड़ा हो रहा था हमारे घर के अंदर। तो हमने कहा बाबाओं के चक्कर में हम बर्बाद हैं, हम विश्वास नहीं करते। वो बोले सर जी लो ये दस रुपये ज्ञान गंगा बुक है। तो मैंने कहा चलो कोई आया होगा दे देते हैं दस रुपये। दस रुपये दे के और ज्ञान गंगा बुक मैंने बेड पे रख दी और मैं गाड़ी लेकर गुजरात चला गया। जब मैं गुजरात से वापस आया दस दिन के अंदर, तो हमारी जो पत्नी है हमारी, उसने ज्ञान गंगा को बुक को कंप्लीट पढ़ दिया और शास्त्रों से मिलान भी कर दिया। मिलान करने के बाद में तो आशाराम जी की भक्ति हुआ करती थी हमारे दो हज़ार सात से चौदह तक, सात साल तक। इसी दौरान तो उन्होंने ये कहा कि जितना भी उनका अनुभव था किताब का, बुक का मिलान किया, तो सारा मटेरियल उन्होंने जल प्रवाह कर दिया और बोले ये है हमारी असली भक्ति, जो हम कर रहे थे वो सही भक्ति नहीं थी। तो दस आठ चौदह को हमने सतलोक आश्रम गए और वहाँ दीक्षा ले ली।
सर, जैसे कि आपने आसाराम बापू का जिक्र किया, उसके बाद आप sant rampal ji maharaj जी की शरण में आए, तो सर दोनों संतों के अंदर आपको क्या भिन्नता नजर आई और क्यों आपको ऐसा लगा कि संत आसाराम जी द्वारा दी गई भक्ति सही नहीं है?
आसाराम बापू की भक्ति यूँ सही नहीं थी कि मेरी गाड़ी के तीन एक्सीडेंट हुए थे और उसमें मेरे पास एक सौ छिहत्तर गज ज़मीन थी, जो कि एक तीस फुट रोड और एक छब्बीस फुट रोड पे, मेन रोड पे मकान था। दो किस्तों में मेरे को बेचना पड़ा। वो कर्जा इतना चढ़ गया कि ज़मीन बेचने के बाद में भी सात लाख रुपए कर्जा रहा तीन एक्सीडेंट के अंदर, तो बर्बाद हो गया। उसके बाद में किराए पे चला गया। लेकिन ज्ञान गंगा जब बुक आई, बुक आने के बाद में दीक्षा ली, तो दीक्षा मैंने क्यों ली, इस विषय से ली कि मैंने कोई गुरु नहीं बनाए अपने लिए लाइफ में। हमारी भक्तमती धार्मिक थी, हमारी पत्नी जो है धार्मिक थी, तो मैंने कहा भाई चलो ये जो शक्ति है, ये जो ज्ञान है, इससे अति उत्तम होगा, क्योंकि गुरु कोई भी नहीं छोड़ के राजी है, चाहे वो असली हो या नकली हो, जो भी हो। sant rampal ji का जो ज्ञान था वो हमारे धर्मशास्त्रों के अनुसार है, और जो आसाराम बापू का जो प्रचार जो कर रहे थे वो लोकवेद के आधार पे कर रहे थे, उसका कोई प्रमाणित नहीं था, अपने इसमें शास्त्रों के अंदर कोई प्रमाण नहीं था।
सर, जैसा कि आपने बताया कि sant rampal ji maharaj आपको प्रमाणित ज्ञान दे रहे थे और शास्त्र विधि अनुसार आपको भक्ति दी, तो सर हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि sant rampal ji maharaj द्वारा दी गई साधना को करने के बाद आपको क्या लाभ मिले?
उससे जो हमारा मकान बिक गया था, आज ज़मीन और प्लस दो मंजिल मकान बना लिया है मैंने sant rampal ji से जुड़ने के बाद में। पहला लाभ तो ये हुआ। अच्छा, बच्चों की तीन साल पहले मैंने रमैणी की थी। रमैणी क्या होती है इस विषय में हम नहीं जानते बिल्कुल भी। sant rampal ji ने ही बताया कि ये संतों की भाषा में रमैणी विवाह को बोलते हैं, और उसके बाद में आज तक घर में सुख शांति है और कोई भूत प्रेत बाधा नहीं है। दूसरा लाभ ये हुआ कि मुक्तसर से जलालाबाद हाईवे के अंदर मेरी गाड़ी पकड़ी गई थी छब्बीस जुलाई दो हज़ार अठारह, जो पिछला प्रकट दिवस आया था उससे दो दिन पहले। जैसे मेरी गाड़ी पकड़ी गई, मेरी गाड़ी के कंप्लीट कागज़ चलान में गंगानगर थे आरटीओ के पास। तो मैंने कहा परमात्मा अब मैं शायद ही पहुंच पाऊंगा आपके प्रकट दिवस पे। तो एकदम आवाज़ आई कि गाड़ी वाले का सिफारिश आ गई है। मैंने कहा यहाँ जंगल में किसकी आवाज़ आ रही है? तो sant rampal ji स्वयं स्कूटर पे आए और सीधा आरटीओ के पास गए। उससे एक मिनट बात की, तब तक गनमैन मेरे पास आ चुका था कि भाई क्या लोड है। मैंने कहा जी कॉटन लोड है, हरियाणा से आ रहे हैं, पंजाब जा रहे हैं। कहता भाई कागज़ और गाड़ी के कागज़ और इसके डॉक्यूमेंट्स क्या नाम है माल के लेके वाप आ जा अभी फटाफट, चालान काटना है तेरा। तो मैं ये देख रहा था sant rampal ji स्वयं आए, आरटीओ से एक मिनट बात की और उतनी देर में बस पास पास दो गाड़ियाँ बीच में थी, तीसरी गाड़ी आरटीओ की खड़ी थी। तो मेरे पास आ गए, तो मैं अभी सीट पे बैठा, मैंने कहा ये कैसे हो रहा है। उसमें मैं यही देख रहा था कि परमात्मा तो कहते हैं भी sant rampal ji जेल में है, लेकिन वो यहाँ कैसे हैं।
इसको देखने के बाद में मेरा दिमाग काम करना ही बंद कर दिया था, रुक गया था। मैंने कहा ऐसे कैसे हो सकता है। तो उसके बाद आके परमात्मा ने, sant rampal ji ने बोला उससे गनमैन से, भी जाने दे रे गाड़ी को, क्यों रोक रखा है इसको, बात हो गई है। और इतनी कहने के बाद में मैं अभी सीट पे बैठा हूँ, गाड़ी स्टार्ट है और उसका जो गनमैन है वो नीचे खड़ा है मेरे बगल में, कह रहा अभी कागज़ लेके आ जा। तो वो गनमैन भी कहता है अभी वापस चला जाता है आरटीओ की तरफ, और sant rampal ji मुक्तसर की साइड में चले जाते हैं अंधेरे में, क्योंकि चार बजे का वक्त था, अंधेरा था उस समय। तो वहाँ जो गनमैन था वो आरटीओ के पास गया, उससे बात हुई और बात करके वो बोला भी गाड़ी को जाने दो। सबसे दूसरा लाभ मेरे को ये हुआ। तीसरा ये हुआ कि जो कर्जे के बाद में जो मैंने ज़मीन बना ली, मकान भी बना लिया, तो आज उसमें प्लस पाँच सात लाख का प्रॉपर्टी प्लस हो गई है, पहले कहाँ माइनस में थी। तीसरा लाभ ये है जी, मेरी कमर में बहुत बड़ा दर्द भी नहीं था, एक तरह का जैसे हड्डी टूट जाती है, रीढ़ की हड्डी, उस हिसाब से था। तो मेरे से चला भी नहीं जा रहा था, अंग भी नहीं हिल रहे थे उस समय। ये हनुमानगढ़ राजस्थान की बात है, अभी कोई छः तारीख की बात है, इस प्रकट दिवस पे। तो मैंने कहा परमात्मा ये भी दया हो गई आपकी, अब दास क्या करेगा कि बच्चे छोटे हैं तो गाड़ी नहीं चलाएंगे, ना ही उनको कोई ऐसा ट्रेनिंग दे रखी है मैंने बच्चों को। तो मैंने कहा अब गाड़ी को कबाड़ियों को बेच देंगे और घर पे जाके भक्ति करेंगे, आराम से साधना करेंगे, बढ़िया हो गया। तो उसके तीन चार घंटे के बाद ही मेरा धीरे धीरे वो शरीर सही स्वस्थ हो गया और आज मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ, किसी डॉक्टर से एक रुपये की भी दवाई नहीं ली मैंने। पांचवा लाभ जो है वो ये है कि हमारी जो पत्नी है उसको खूनी बवासीर था और लिकोरिया की बीमारी थी, वो भी आज कंप्लीट स्वस्थ है बिना दवाई के, sant rampal ji से नाम दीक्षा लेने के बाद में। आज तक यही लाभ है, सुख शांति है और अपना सही जीवन जी रहे हैं। और अपने सर जी ऐसा था, दुकान है घर के अंदर, नीचे ऊपर रिहाइश है, दो मंजिल मकान है। तो उसमें एक बार ऐसा हुआ था, कुछ पैसे रखे थे, शाम को गल्ला कंप्लीट रखने में चार हज़ार के करीब थे और उसमें से जैसे किसी को पंद्रह सौ रुपये दे दिए गए थे। पंद्रह सौ रुपये देने के बाद में जब बेटा आया तो उसने कहा भी इसमें पैसे किसने दिए हैं? तो हमने कहा जी हमने दिए पंद्रह सौ रुपये। कहता पंद्रह सौ रुपये दिए, लेकिन जितने में रख के गया था ये तो उतना ही है, ये पैसे कहाँ से बढ़ गए? तो सबसे बड़ा लाभ तो ये हुआ जी पंद्रह सौ रुपये वो हमारे बढ़ गए थे। और दूसरा एक बार गंगानगर के अंदर डीजल चोरी हो गया था हमारा। डीजल चोरी हुआ तो बेटे ने बोला कि पापा जी डीजल चोरी हो गया। मैंने कहा चलो जो ले जाएगा उसके कर्म फोड़ेगा, हमारा क्या चोरी हुआ है। तो उसी डीजल में इतनी बरकत हुई कि जितना डीजल मेरा था, कम से कम समझो आप पचास लीटर डीजल मेरा चोरी हुआ था, साढ़े तीन चार की एवरेज है उसकी, तो तीन सौ किलोमीटर गाड़ी शेष डीजल में उतनी एवरेज बढ़ाई थी या परमात्मा ने बंदी छोड़ने डीजल बढ़ाया था, वो तो मालिक की लीला मालिक ही जानते हैं, लेकिन हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ था। ये दो लाभ हमारे को विशेष हुए हैं।
सर, जैसा कि अभी आपने रमैनी का जिक्र किया, बच्चों की जब आपने शादी की उस विवाह को आपने रमैनी बताया। Sant rampal ji maharaj द्वारा सादगीपूर्ण विवाह करवाया जाता है। सर, इस सादगीपूर्ण विवाह के बारे में बताइए, किस प्रकार से करवाया जाता है?
Sant rampal ji ने जो रमैणी है, इससे पहले हम भी नहीं जानते थे। ये सत्रह मिनट में शादी होती है, रमैणी कहो या शादी कहो, वो भाषा अलग है। और इसमें ना दहेज लिया जाता है ना दिया जाता है। इसमें कोई बारात नहीं, कोई बैंड नहीं, कोई बाजा नहीं, कोई सेहरा नहीं, कोई पंडित नहीं, कोई काजी नहीं, ना ही कोई हवन फेरे हैं। सिंपल तरीके से जाओ और अपना सत्रह मिनट में गुरु गुरु जी का एक बनाया हुआ मतलब रमैणी है, वो सत्रह मिनट में पढ़ दिया जाता है और परमात्मा को, sant rampal ji को साक्षी मान के और अपना जीवन बच्चे स्टार्ट कर लेते हैं।
सर, आपने बताया कि Sant rampal ji maharaj जी के शरण में जाने के बाद इतने सारे लाभ आपको मिले। सर, आज वो संत जेल में है, उनके ऊपर देशद्रोह जैसे आरोप लगे हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे आप?
Sant rampal ji जेल में हैं, ये सब जान रहे हैं, तो फिर वो कौन थे जो गाड़ी छुड़वाने के लिए आए हुए थे? पहले तो उसकी इंक्वायरी कर लो आप, उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि अट्ठाईस छब्बीस जून, छब्बीस जून 2018 में जो आए थे, फिर वो कौन थे? ये सह शरीर कबीर साहिब आए हुए हैं और अपनी शक्तियों को छुपाए हुए हैं। और जब भी ये आते हैं,
सर, जो श्रद्धालु है वो कैसे विश्वास करेंगे Sant rampal ji maharaj के ऊपर?
Sant rampal ji maharaj पे ऐसे विश्वास करेगा, जब कबीर साहब 600 साल पहले आए थे तब उन्होंने अपने आप छुपा के ही लीला की थी। चाहते तो वो एक पल एक पल के अंदर ही अपनी शक्तियों को उजागर कर देते, लेकिन एक आम इंसान की तरह उन्होंने उपदेश दिया था और समझाने का प्रयास किया था।
सर, जैसा कि Sant rampal ji maharaj जी जेल के अंदर है, सर उसके बावजूद भी उनके अनुयायियों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। सर, इसके पीछे क्या कारण है, जबकि Sant rampal ji maharaj तो जेल में हैं?
Sant rampal ji जो भक्ति साधना के जो सही मंत्र दे रहे हैं, उन मंत्रों में ही इतनी शक्ति है और वो प्रमाणित हैं। और वो प्रमाणित कैसे हैं कि जैसे जो प्रमाणित संत हमारे आए थे, गरीबदास जी महाराज हैं और sant rampal ji हैं, मीराबाई हैं, नानक साहब हैं, इन्होंने यही मंत्र जाप किया था, वहाँ से वो प्रमाणित हो जाते हैं और इन शक्ति मंत्रों की शक्तियों से ही हमें पूरा लाभ हो रहा है।
सर, जो लोग आज भी Sant rampal ji maharaj जी से जुड़ना चाहते हैं वो उनसे नाम दीक्षा कैसे प्राप्त कर सकते हैं?
अभी जो साधना चैनल पे, जो टीवी पे जो सत्संग आता है साढ़े सात से साढ़े आठ बजे तक, उस पर पीली पट्टी चलती है। पीली पट्टी पे सब नंबर दिए हुए हैं, वहाँ पे कॉल करो और घर घर हर भगत पूरे मतलब भारतवर्ष में फैले हुए हैं। और इसके प्लस ऐसी व्यवस्था बना दी गई है कि जगह जगह आश्रम है और वहाँ टीवी चैनल के प्रचार के माध्यम से अपने जुड़ सकते हैं।
जी धन्यवाद।
सत साहिब जी, सत साहिब।